गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पाठ दो संस्कृति का स्वरूप पढ़ेंगे। यह वीडियो आपको Virgin Mary Higher Secondary School Ujjain द्वारा प्रेषित किया जा रहा है। इस पाठ के लेखक डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं। बच्चों, संस्कृति शब्द यह हमने कई बार सुना होगा, संस्कृति यानी परंपरा, रीति रिवाज। इस शब्द को यह का जो अर्थ है वो बहुत ही विस्तृत होता है, इन्हें सिर्फ कुछ पंक्तियों में समेटा नहीं जा सकता। संस्कृति शुभ फल देने वाला वृक्ष है। वर्तमान में मनुष्य के जो भी ठाट बाट यानी शान और शौकत रहने का तरीका है, वह सब संस्कृति की ही then होता है। पुराने विचार तथा नई सोच का जब मिलन होता है तो संस्कृति का निर्माण होता है। बच्चों, इस पाठ में बताया है कि संस्कृति का स्वभाव श्रेष्ठ फल देने वाला होता है। संस्कृति के अनुरूप किया कार्य भले ही छोटा हो पर फल बहुत बड़ा देता है। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं, जैसे एक छोटा सा बीज बहुत से फल देने वाले विशाल वृक्ष का निर्माता होता है। हम देखते हैं और ये सब हमारे सामने समक्ष होता है, हम देखते हैं उसको कि वाकई में एक छोटा सा बीज कितने बड़े वृक्ष को निर्माण दे सकता है। जीवन में प्रगति, सुख, शांति और उन्नति के लिए संस्कृति का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। मनुष्य को अपनी उन्नति के लिए सदा गतिमान रहना चाहिए। रुकने से सजगता और शक्ति समाप्त होती है। हम कोई भी कार्य करें बच्चों, हमें लगातार प्रयत्नशील रहना चाहिए। रुकने से, विराम लेने से हमारे काम अवरुद्ध हो जाते हैं। चलते रहने से हमारे तथा राष्ट्र के विकास में गति बनी रहती है। बच्चों, इस पाठ में बताया है कि धर्म, दर्शन और साहित्य ये सभी संस्कृति के ही अंग हैं। प्रयत्नपूर्वक अपने आप को ऊंचा बनाना ही सच्चा धर्म है। हम अपनी मेहनत और लगन से जिस स्थान को प्राप्त करते हैं वही हमारा सच्चा धर्म होता है। संस्कृति से हमारे पुराने विचार भी जुड़े रहते हैं। बच्चों, हमें ध्यान रखना चाहिए कि अतीत की वही बातें, व नियम हम स्वीकार करें जो हमारे व देश की उन्नति में सहायक हों। पुरानी रूढ़िवादी परंपराएं जिनसे समाज का विकास रुके, ऐसी परंपराओं को समाप्त कर देना चाहिए। अतीत से हमें वही सीखना है जिससे हम स्वयं को और देश को विकास की ओर ले जा सकें। बच्चों, हमारे जीवन में हमारे सामने दोनों विचारधाराओं के व्यक्ति आएंगे, लेकिन हमें दुराग्रह अर्थात भेदभाव को छोड़कर सही निर्णय करना होगा। राष्ट्र को और स्वयं को उन्नति की ओर ले जाना ही सांस्कृतिक कार्य की उचित दिशा और सच्ची उपयोगिता है।
बच्चों, इस पाठ से शिक्षा मिलती है कि जो व्यक्ति अपने संस्कारों, धर्म और साहित्य को मानता है वह हमेशा उन्नति की ओर जाता है। हमारे साहित्य जैसे रामायण, गीता, इनमें बहुत सी धर्म उपयोगी बातें हैं जिनका अनुसरण कर हम उन्नति की ओर बढ़ सकते हैं। अच्छे संस्कारों से ही व्यक्ति महान बनता है। इसे हमेशा हमें अपनी संस्कृति और परंपराओं का पालन करना चाहिए।